हमारी सनातन धर्म में जन्माश्टमी का त्योहार सबसे बड़ा त्योहार माना जाता है। भादरपद महीने के कृष्ण पक्षकी अश्टमी तिथी को द्वापर युग में भगवान श्री विश्णू ने श्री कृष्ण के रूप में अवतार धारन किया था। और हर साल इसी दिन श्री कृष्ण जन्माश्टमी मनाई जाती है। सबसे पहले तो आप सभी को जन्माश्टमी की हार्दिक शुब कामनाए। 6 सितंबर को सभी ग्रस्ट जीवन वालों को जन्माश्टमी मनाना शुब रहेगा। और जो भी वैशनव संप्रदाय के लोग हैं या इसकौन से जुड़े हुए लोग हैं वो 7 सितंबर गुरुवार के दिन कानहा जी का जन्म उत्सव मनाएंगे। और 7 सितंबर को ही दही हंडी का शुब मुहूर्थ भी रहेगा। और इसी दिन रोहिनी वरत भी रखा जाएगा। अश्टमी तिथी प्रारंभ होगी 6 सितंबर बुधवार दोपहर 3.49 मिनट से और समाप्थ होगी 7 सितंबर गुरुवार शाम 4.14 मिनट तक 6 सितंबर को जन्माश्टमी का उपवास सुभा से प्रारंभ होगा। और अगली दिन वरत का पारंग किया जाएगा। इस तरह से मध्य रात्री की पूजा का कुल समय रहेगा लगभग 46 मिनट का। और जन्माश्टमी का उपवास खोला जाएगा 7 सितंबर गुरुवार को सुभध 6 बच के 9 मिनट के बाद हाला कि बहुत सारे लोग कानहा जी का जन्म होने के बाद मध्य रात्री के बाद ही अपना उपवास भी खोल देते हैं तो आप जिस भी नियम का पालन करते हैं उस पालन आप जरूर करें थैंक यू